आज हम बात करेंगे ओबरॉयस होटल्स के बारे में। Mister S M S Oberoi, Mohan Singh Oberoi, जो कि फाउंडर थे Oberoi hotel के, जिनका जन्म 1900 में हुआ था भवन नाम के गाँव में, जो कि अब पाकिस्तान में है। उनकी मैरिज होने के बाद इन 1922 वो पेनीलेस, जो कि शिमला में वहाँ पे शिफ्ट हो गए थे और उन्होंने as a front as a front office clerk काम किया, जहाँ पे उनकी salary forty rupees per month थी। और उन्होंने कुछ समय के बाद वो क्लर्क्स होटल में शिफ्ट कर गए, जो कि शिमला में था। और वहाँ पे क्लर्क्स होटल पे, वहाँ पे क्लर्क्स होटल पे उन्होंने काफ़ी एक्सपीरियंस गेन किया। होटल ऑपरेशंस के बारे में उन्हें काफ़ी सारी चीज़ें पता लगी। और 1934 में उन्होंने क्लर्क्स होटल को ख़रीद भी लिया मोट गेजिंग से। उन्होंने इसको ख़रीदने के लिए अपने एसेट्स और अपनी वाइफ्स की जो ज्वेलरीज थी उसको उन्होंने बेचा था। और नाइनटीन थर्टीज़ में एक कॉलरा नाम की एपिडेमिक थी, जो बीमारी थी, वो काफ़ी हिट की थी होटल इंडस्ट्री को, तो जिसकी वजह से जो ग्रैंड होटल था जो कि कोलकाता में था तो उसको क्लोज़ होना पड़ा। और नाइनटीन थर्ट और 1938 में मिस्टर ओबरॉय ने इस ग्रैंड होटल को ख़रीद लिया और इस होटल को उन्होंने प्रॉफिटेबल वेंचर में कन्वर्ट कर दिया, जो कि आज तक कोलकाता का one of the leading hotels में आता है। और 1943 में मिस्टर ओबरॉय ने वो associated hotels of India A H I को अक्वायर किया, जिसके आठ होटल्स आते थे, जिसके अंडर एट होटल्स थे जो कि नॉर्दर्न इंडिया में थे। और ये इनमें से जो होटल्स थे इनमें इंक्लूड थे सेसिल, सिरोस्टोफेंस, जो कि ये दोनों शिमला में थे, और जो मेडन एंड इम्पीरियल था वो दिल्ली में था। और जो बाकी चार होटल थे वो पाकिस्तान में थे, क्योंकि ये 1943 की बात है, तब पाकिस्तान इंडिया का पार्ट था। और जो 1965 में जो ओबरॉयस था, वो जो ओबरॉयस इंटरकॉन्टिनेंटल जो था वो ओपन हुआ था, जो कि दिल्ली का फर्स्ट मॉडर्न लग्जरी होटल था, जो कि कैपिटल में था दिल्ली में। और 1973 में ओबरॉयज़ ने 35 स्टोरी की 35 मंजिला की एक टावर बनाया, जो कि मुंबई की टॉलेस्ट बिल्डिंग थी तब। और मिस्टर ओबरॉय की डेडिकेशन इंडस्ट्री में, होटल इंडस्ट्री में इस बात से पता लगती है कि उन्होंने काफ़ी लर्निंग के लिए भी कुछ काम किए हुए थे, जैसे कि उन्होंने होटल से रिलेटेड वर्क को लर्न करने के लिए Oberoi centre of learning and development जो कि दिल्ली बेस्ड था, वो ओपन किया था। और जो मिस्टर ओबरॉय थे, इनको man of the world in 1983 में दिया गया था ये नेम, जो कि annual convention of the Intercontinental Hotel Association जो न्यूयॉर्क में थी, उन्होंने दिया था। और इनको सिलेक्ट किया था as a outstanding hotelier of the year by the Motels and Restaurant Intercontinental. Oberoi जो हैं वो अब इंटरनेशनल चेन्स ऑफ़ होटल्स है, जिनकी प्रॉपर्टी इंडिया तक नहीं सीमित है। इसके अलावा भी वो कई सारी कंट्रीज़ में है, जैसे कि Iraq, Indonesia, Egypt, Sri Lanka, Zanzibar, Nepal, Singapore और भी कई जगह पे हैं ये। जिनमें से नाइन Oberoi hotel हैं। नाइन Oberoi hotel जो हैं, वो small hotels, leading small hotels of the world में आते हैं। और इसके अलावा सात Oberoi hotel हैं, ऐसे हैं जो मेंबर हैं small luxury hotels of the world. इनकी ट्राइडेंट होटल्स काफ़ी ये फर्स्ट क्लास लग्जरियस होटल हैं, ये hotels facilities, luxurious facilities provide करते हैं। और जो ट्राइडेंट होटल है, इन्होंने अपनी फर्स्ट होटल जो है वो चेन्नई में स्टार्ट की थी इन 1988। उसके बाद इन्होंने तब से कई सारे इंडिया के शहरों में अपने होटल्स को ओपन किए हैं, जैसे कि आगरा में, उदयपुर में, कोची में, जयपुर में, भुवनेश्वर में, गुड़गांव में और भी कई जगह। और ये जो ग्रुप है ट्राइडेंट होटल्स का, इनका इनका सऊदी अरेबिया के सिटी जेदा जेडा और खमीस मुशैत I hope I am pronouncing right name, ये इस शहर में भी हैं।